नमस्कार दोस्तों, मैं संजीव कुमार वर्मा, सहआचार्य एसपीसी गवर्नमेंट कॉलेज अजमेर से आप लोगों से मुखातिब हूँ। हम बीए पार्ट फ़र्स्ट में राजस्थान के भूगोल के अंतर्गत पिछली कक्षा में मिट्टी रिसोर्सेस या सॉइल रिसोर्सेज के बारे में, मिट्टी संसाधनों के बारे में, उसके जनरल क्लासिफिकेशन के बारे में चर्चा कर चुके हैं। आज हम उसके न्यू क्लासिफिकेशन ऑफ़ सॉइल्स के बारे में या मिट्टियों की नई पद्धति से वर्गीकरण किस प्रकार किया जाता है उसके बारे में पढ़ेंगे। अमेरिकी कृषि विभाग के वैज्ञानिकों द्वारा कुछ वर्ष पूर्व ही एक नई पद्धति को अंतिम रूप दिया गया है। पूर्ण निरीक्षण के बाद अब उसे विश्व के सभी प्रमुख मृदा वैज्ञानिकों द्वारा स्वीकृत कर लिया गया है। इस नई पद्धति में मृदा की उत्पत्ति के कारकों को आवश्यकता अनुसार महत्व देते हुए अधिक महत्व मृदाओं के मौजूद कणों को दिया गया है। इसलिए विभिन्न क्षेत्रों, प्रदेशों, देशों की मृदाओं को निम्न वर्गों में विभक्त किया जा सकता है, जिनका विवरण हम इस प्रकार से कर सकते हैं। पहला है एरिडोसोल्स। ये वह खनिज मृदा है जो अधिकतर शुष्क जलवायु में ही पाई जाती है। चुरू, सीकर, झुंझुनू, नागौर, जोधपुर, पाली और जालोर जिलों के कुछ क्षेत्रों में ये मृदाएँ विस्तृत है। इसका उपमृदा कण ऑरिडिथ है, जिसके अंतर्गत कैम्बो ऑरिडिट्स, कैल्सी ऑरिडिट्स, सेलो ऑरिडिट्स और पैली ऑरिडिट्स राजस्थान में पाए जाते हैं। <coughs> दूसरी प्रकार की मृदा को अल्फी सोल्स कहा जाता है। ये जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर, टोंक, भीलवाड़ा, चित्तौड़गढ़, प्रतापगढ़, बांसवाड़ा, जयसमंद, राजसमंद, उदयपुर, डूंगरपुर, बूंदी, कोटा, बारा और झालावाड़ जिलों का अधिकांश क्षेत्र इन मृदा से ढका है। अल्फी सोल्स की प्रोफ़ाइल माध्यम से लेकर पूर्ण विकसित तक होती है। तीन इन मृदाओं में ओरिजिलिक संस्तर अवश्य उपस्थित होता है, जिनमें कि ऊपरी सतहों की तुलना में मटियारी मिट्टी की प्रतिशत मात्रा अधिक होती है। और तीसरी प्रकार का जो वर्गीकरण का पॉइंट है <clears throat> वो कहलाता है एंटीसॉल्स। एंटीसॉल्स ही एक ऐसा मृदा वर्ग है जिसके अंतर्गत विभिन्न प्रकार की जलवायु में स्थित मृदाओं का समावेश होता है। पश्चिमी राजस्थान के लगभग सभी जिलों में <clears throat> इस समूह की मृदाएँ पाई जाती हैं। इनका रंग प्राय हल्का पीला भूरा होता है। और चौथी प्रकार की जो मृदा राजस्थान में मिलती है वो कहलाती है इनसेप्टिसोल्स। अर्धशुष्क से लेकर आर्द्र जलवायु तक कहीं भी ये मृदाएँ पाई जाती है, लेकिन शुष्क जलवायु में कभी नहीं पाई जाती। ये मृदाएँ सिरोही, पाली, राजसमंद, उदयपुर, भीलवाड़ा, प्रतापगढ़, चित्तौड़गढ़ जिलों में विस्तृत हैं। इसके अतिरिक्त जयपुर, दौसा, अलवर, भरतपुर, करौली, सवाई माधोपुर और झालावाड़ जिलों में भी कहीं कहीं पर ये मिलती हैं। और लास्ट पांचवा जो वर्गीकरण का क्षेत्र है वो है वर्टिसोल्स। ये मृदाएँ झालावाड़, बारा, कोटा तथा बूंदी जिलों के अधिकतर क्षेत्रों में विस्तृत है। इनके अंतर्गत कुछ क्षेत्र करौली, सवाई माधोपुर, भरतपुर, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, प्रतापगढ़ और चित्तौड़गढ़ जिलों में भी है। इनमें अत्यधिक क्ले की उपस्थित होने से मटियारी मिट्टी की सभी विशेषताएँ भी वर्टिसोल्स में पाई जाती हैं। अब हम बात करते हैं अगले पॉइंट्स की, वो है लवणीय एवं क्षारीय मिट्टी की समस्याओं के बारे में। राजस्थान में लवणीय एवं क्षारीय मिट्टी की समस्या बहुत अधिक है। खारी और लवणीय भूमि को ऊसर, क्ले या नमकीन मिट्टी भी कहते हैं। सोडियम कार्बोनेट, सल्फेट तथा क्लोराइड के साथ कैल्शियम और मैग्नेसाइट क्षारों के मिश्रण से ये रेह बनती है। वैसे तो ऊसर भूमि राज्य के सभी भागों में पाई जाती है, लेकिन खास तौर पर ऐसी समस्याएँ जोधपुर, पाली, भीलवाड़ा, उदयपुर, जयपुर, अजमेर, भरतपुर, टोंक, अलवर, नागौर, सिरोही और चित्तौड़गढ़ जिलों में अधिक हैं। राजस्थान में लगभग 7.2 लाख हेक्टेयर भूमि क्षारीय व लवणीय है। इस ऊसर भूमि को सुधारने के जो कुछ उपाय हैं वो इस प्रकार से हैं। अगर खाली ज़मीन के समतल न होने से ऊपर का प्रभाव है तो ज़मीन को समतल कर देना चाहिए। मामूली लवणीयता और खार को मिटाने के लिए गोबर का प्रयोग लाभदायक होता है और ऐसी ज़मीन पर जौ, गेहूँ, कपास, गन्ना आदि फसलों को बोया जाए, क्योंकि ये फसलें खार को सहन करने में सक्षम होती हैं। हरी खाद के प्रयोग से भी ऊसर भूमि को सुधारा जा सकता है। बरसात में ग्वार या ढेया बोकर दो माह तक उसे ज़मीन में दबा दिया जाए, फिर गेहूँ और जौ की काश्त की जा सकती है। इसके साथ साथ हम ये भी देखते हैं कि यदि साधारण तरीके से भूमि ना सुधरे तो उसमें जिप्सम या मिट्टी का जिप्सम भी डाला जा सकता है। अब हम बात करते हैं मिट्टी अपरदन की समस्या की। साधारणतः मिट्टी जल प्रवाह, वायु वेग, हिमानी और हिमपात के द्वारा एक स्थान से बहकर या उड़कर अन्य स्थान पर एकत्रित हो जाती है तो इसे मिट्टी का अपरदन कहते हैं। मिट्टी के अपरदन अथवा अपक्षरण को रेंगती हुई मृत्यु भी कहा जाता है। मिट्टी अपरदन के जो प्रकार हैं, मिट्टी का अपरदन कई प्रकार से होता है। जब घनघोर वर्षा के कारण निर्जन पहाड़ियों की मिट्टी जल में घुलकर बह जाती है तो उसे भूमि का आवरण अपरदन या शीट इरोजन भी कहते हैं। इस प्रकार का कटाव ढालू खेत, खाली पड़ी भूमि तथा अत्यधिक कटाई, वनों के नाश और बदलती खेती के फलस्वरूप होता है।
धरातलीय अपरदन सभी ढालू भूमि के ऊपरी मूल्यवान मिट्टी को बहा देता है। इस प्रकार का अपरदन अरावली श्रेणियों के पार्श्वों पर तथा उनके पदीय क्षेत्रों में अर्थात सिरोही, राजसमंद, उदयपुर, अलवर, डूंगरपुर आदि जिलों में अधिकतर देखने को मिलता है। जब जल बहता है तो उसकी विभिन्न धाराएँ मिट्टी को कुछ गहराई तक काट देती हैं। फलस्वरूप धरातल में कई फुट गहरे गड्ढे बन जाते हैं। इस प्रकार के अपरदन को नाली नुमा या गली इरोजन कहते हैं। इस प्रकार का अपरदन कोटा, करौली, सवाईमाधोपुर, धौलपुर जिलों में अधिक होता है। मरुभूमि में प्रचंड वायु द्वारा भी मिट्टी का अपरदन होता रहता है। इसके द्वारा मिट्टी कटकर एक स्थान से दूसरे स्थान पर बिछा दी जाती है, तो इसे वायु द्वारा अपरदन या विंड इरोजन कहते हैं। राजस्थान के पश्चिमी शुष्क मैदान के प्राय सभी क्षेत्र इस प्रकार के अपरदन से प्रभावित हैं। अरावली श्रेणी के बीच निरंतरता जहाँ भी टूटती है, वहाँ <clears throat> वायु घाटियाँ या गैप वैली से बड़ी मात्रा में रेत वायु द्वारा लाकर पूर्वी राजस्थान के क्षेत्रों में जमा कर दी जाती है। इस विभिन्न प्रकार की अपरदनों द्वारा राजस्थान को हजारों हेक्टेयर भूमि नष्ट हो चुकी है या हो रही है। इसके <clears throat> जो कारण है, मिट्टी अपरदन के जो कारण है, पिछली कई शताब्दियों से मानव अपने उपयोग के लिए वनों को नष्ट करता आ रहा है। वनों में तथा घास के क्षेत्रों में बड़ी संख्या में भेड़ बकरियों को आदिवासी जातियाँ जैसे गरासिया, मीना, सहरिया, भील आदि पशुओं को चराते हैं, जिनसे बड़े पैमाने पर मिट्टी का अपरदन हो रहा है। अनेक क्षेत्रों के पहाड़ी ढालों पर आदिवासियाँ पशुपालन, <clears throat> वालरा भूमि, वालरा कृषि या झूमिंग कृषि की तरह के अंतर्गत उदयपुर, डूंगरपुर, कोटा, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़ में वनों को काटकर कृषि योग्य बनाया जाता है, जिसके कारण धीरे धीरे इन क्षेत्रों में वन नष्ट होकर मिट्टी अपरदन प्रारंभ हो जाता है। मरुस्थलीय जिलों में भीषण गर्म आंधियाँ चलती हैं, इस कारण धरातल का आवरण क्षय होता रहता है और कालांतर में क्षेत्र भेद अनुपजाऊ बन जाते हैं। कृषि के विज्ञान अवैज्ञानिक तरीकों को अपनाकर कृषक ढलुए क्षेत्रों में समोच्च रेखाओं के समानांतर जुताई न करने से, दोषयुक्त फसलों की हेराफेरी अपनाने से अथवा आवरण फसलें या कवर क्रॉप्स गलत तरीके से बोने से मिट्टी का क्षरण बढ़ता है। प्राय राजस्थान में दक्षिणी पूर्वी क्षेत्रों में इस प्रकार का अपरदन देखने को मिलता है। राजस्थान में मिट्टी अपरदन के जो क्षेत्र हैं उसमें जल द्वारा अपरदन वाले जो क्षेत्र हैं, चंबल उसकी सहायक नदियों के द्वारा हाड़ौती के पठार पर काफ़ी कटाव हुआ है। बाढ़ आ जाने से नदी के किनारों की उपजाऊ भूमि पर बहुत कटाव होता है। राजस्थान में घग्गर, चंबल, बनास और बाणगंगा नदियों में बाढ़ आती है, जिससे मिट्टी अपरदन होता रहता है। वायु द्वारा अपरदन।
वायु द्वारा मिट्टी का अपरदन सामान्यतः जोधपुर, बीकानेर, कोटा, बारां, दौसा, जयपुर, भरतपुर, अलवर, अजमेर जिलों में देखा जा सकता है। राजस्थान में इस अपरदन द्वारा गत शताब्दी में प्रति वर्ग किलोमीटर लगभग एक करोड़ वन, एक करोड़ टन उपजाऊ मिट्टी का विनाश हुआ है। अपरदन रोकने के उपाय कौन कौन से हो सकते हैं जो हम अपना सकते हैं अपने क्षेत्र में? पहाड़ी ढालों पर बंजर भूमि में और नदियों के किनारे वृक्षारोपण किया जाए तो साथ ही चिराई पर भी नियंत्रण रखा जाए। फ़सलों के हेरफेर को अपनाकर तथा समय पर खेतों को परती छोड़ना भी वांछनीय है। बहते हुए जल के वेग को रोकने के लिए खेतों में मेड़बंदी करना, ऊँची भूमि पर समोच्च रेखाओं के अनुसार और मैदानों में टेढ़ा मेढ़ा खेती की पद्धति अपनाना आवश्यक है। बहते हुए जल की मात्रा में कमी करना भी आवश्यक है। इसके लिए पहाड़ियों के ढालों पर अथवा ऊँचे नीचे क्षेत्र में बहते हुए जल को संग्रह करने के लिए छोटे छोटे मोटे तालाबों का निर्माण किया जाए। नदियों के मार्ग में बांधों का निर्माण कराया जाए। खेतों पर थोड़ी थोड़ी दूर पर ऐसे बाँध बनवाए जाए जिससे जल एकत्रित हो अनेक भागों में बांटा जा सके। इससे जल का वेग भी कम हो, हो जाएगा और मिट्टी बहकर भी नहीं जा पाएगी। मरुस्थलीय क्षेत्रों में मिट्टी को रोकने या उड़ने से रोकने के लिए वृक्षों की पट्टी लगाई जानी चाहिए और वैज्ञानिक तरीकों, पट्टीदार फ़सल, मल्चिंग पद्धति आदि से कृषि को करना ही इस प्रकार के अपरदन को रोकने में सहायक सिद्ध हो सकता है। धन्यवाद।